हेलो दोस्तों आज आप लोग के डिमांड पे हम यह सलाई की द्वारा चोली बनाएंगे और साथ में पुसाग बनाएंगे लेकिन पुसाग आपको अगले भाग में मिलेगा यहां पे हम सिर्फिस पे चोली बतलाए हुए हैं देखे इसमें कुछ हम बहुत ही हलका सा और पी से अलग से देखना चाहेंगी तो देखें के दीजाइन कुछ इस तरह का है मैं इस डिजाइन पर ही हम यह चूली बनाए हुए है देखि यहां देखने में कुछ इस तरह का लग रहे है हम आई यह देखते हैं कैसे बनता है तो चलिए इससे हम बनाना शुरू करते हैं, शुरू करेंगे हम चोली से उसके पहले बतला दे आपको कि हम बेबी उल लिये हुए हैं, हम अधिकतर यहां पे बर्दमान या और्षवाल का उन यूच करते हैं, तो यह ले लेने के बाद यहां पे हम फंदे डाल रखे हैं, ते एक, फिर देखिए, यहां से एक बुने, अब इससे एक हम बढ़ा लेंगे फंदा, यह हो गया, दो फंदा हो गया, एक का दो फंदा हो गया यहां पे, फिर से इसमें भी हम फंदा बढ़ाएंगे, यानि जो हम बून रहे हैं, तेईस फंदा लिये हुए हैं, तो इसमें ज पंदों को बढ़ाते चले जाएंगे एक फंदा से दो फंदा करेंगे आप इस तरीके से भी कर सकती हैं पंदा बढ़ा सकती है या आप जाली भी यहां पर डाल सकती है कि इस तरह से हम यह पहला लाइन कंप्लीट करेंगे देखिए हमारा यहां पर दो फंदा बचा है जिसमें एक फंदा में यहां पर बढ़ा रहे हैं फंदे को एक से दो किये अब लाश्ट का जो यह फंदा बचा है इस तरह से खंदा हमारे पास पढ़े गया, अब इसे पलट लेंगे, पलटने के बाद अगर आप यहां चाहती है इसे तो यहां एक आप यहां गाथ दे सकती है ताकि यह खुले ना, बाद में हम फिर इसे अड्यस्ट कर लेंगे, किस तरह से करना हमें अब उल्टा तरफ से हम पूरा उल्टा बूनेंगे पहला फंदा उतार लेंगे और जितना भी फंदा है यहाँ पे सबको हम उल्टा बून लेंगे इसके बाद हम डिजाइन सुरू करेंगे इस तरह से देखिए हम दो लाइन यहाँ बूनकर कम्प्लीट कर लिए है एक ग्यारा नमबर का हमसे लाई यहाँ पे लिए हुए है तो आपको यहां पर फंदा कम लेना होगा तो देखिए और यह उन है थ्री प्लाई का तो देखिए यह एक राइन कंप्लीट हो जाने के बाद अब हम यहां पर डिजाइन बनाना शुरू करेंगे बहुत, पहला फंदा उतार लेंगे हम यह दूसरे फंदे से ही इजाइन बना शुरू करेंगे तो इस तरहा से देखिए फंदे को यहां पर इस ठंग से ले लेंगे लेने के बाद उल्टा बुनेंगे हम देखिए जो हमारा यहां पर चला आ रहा देखिए यह खिचाते चले जा रहा है तो इसे हम नहीं इससे नहीं बुनेंगे हम जो हमारा यहां पर पहला फंदा बुनने पर जो यहां पर लिए हम यहां देखिए ब लेंगे इस तरीके से टाइट कर लिए अब फिर से फंदे को हम इस तरीके से अपनी और ले लेंगे इसके बाद दो उल्टा बुनेंगे जो टाइट है मारा यहां फंदा उससे हम दो उल्टा बुनेंगे एक और एक दो फिर से इसे टाइट कर लेंगे नीचे की और फिर उप पीट करते चले जाएंगे लास्ट का जो एक फंदा रहेगा उसे हम सीधा बूनेंगे इस तरह से बूनते हुए हम इस लाइन को सबसे पहले कम्प्लिट कर लेंगे हमारा यह पहला डिजाइन का पहला लाइन रहेगा अब देखिए अब यहां पे लाश्ट हमारा तीन फंदा बचता है तो हम तीन फंदा किस तरह से बूलेंगे यह फंदे को अपनी ओर करेंगे और यह जो दो फंदा है इसे हम उल्टा बूनेंगे दो एक और एक दो इस बात का हम ध्यान रखेंगे कि यह धागा को हम ज्यादा टाइट नहीं करेंगे अगर ज्यादा अप्टाइट किजेगा तो डिजाइन यहां पर पता बिल्कुल भी नहीं चलेगा और इसके बाद यह जो एक फंदा बच रहा है इसे हम सीधा बून लेंगे इस तरीके से अब पलट लेंगे पूरा उल्टा बूनेंगे उल्टा तरफ से हमें प्रती एक ब झाल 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 तरफ से पूरा उल्टा बून लेने के बाद में एक लाइन और हम इसी डिजाइन को हूनेंगे यह पलट लेते हैं पलटने के बाद फिर से इसी डिजाइन को हम एक लाइन और बूनेंगे आपका यह इस तरह से डिजाइन बन कराएगा पूरा बनने पर पता चलेगा पहला फंदा उतार लेंगे फिर से फंदे को उप्नीओर करेंगे और दो फंदो यसी तरह उल्टा बूनेंगे एक दो दिहान रखे कि इसे हम जादा टाइट नहीं करेंगे हलका ढीला ही इससे हम रखेंगे फिर सिफंदे को अपनी और करेंगे और एक दो जो दो फंदो का हम बना रहे थे उन्हीं दो फंदो का हम बनाएंगे यहाँ पे देखिए जो दो फंदा से हम बना रहे थे तो उन्हीं दो फंदो का बनाएंगे यह नहीं कि अप आप दो फंदा पहले अपक्णा उतार एक पंदा बुंदी इसके बाद फंदों कम्ट रहे हैं ऐसे भी डिजाइन बनता है लेकिन हां पे हम सीधा सीधा बेफ रहे हैं तो इस तरह से इस कर चलिए हम दो लाइन में complete करते हैं एक सीधा तरब से बुन लेंगे और दुसरा उल्टा तरब से बुन लेंगे तो यह हमारा चार लाइन में डिजाइन बनकर complete होगा चलिए से पहले हम बुन कर complete करते हैं यह इसतरह का डिजाइन आपका आएगा अब देखिए यह हम उल्टा तरफ से भी नहीं बुनेगे हैं सिधा तरफ से पुरा सिधा बुन लिया अब उल्टा तरफ से बुनेगे तो उल्टा तरफ से में यहाँ पे फंदों को बढ़ाना है किस तरह से हम फंदा बढ़ाएंगे पहला फंदा उतार लेंगे दूसरा फं इस तरह से आप और अलग तरीके से बढ़ा सकती हैं जैसे कि हम आगे बतलाते हैं चार के बाद एक फंदा बढ़ाये फिर एक दो तीन चार यह 4 हो गया अब फिर से एक बढ़ाएंगे एक दो का एक कर लिए इस तरीके से बढ़ा सकती है आप फिर पंदे को हम अपनी ओर करेंगे फिर से चार पंदा उल्टा बुनेंगे दो तीन चार और फिर से हम एक फंदा बढ़ा लेंगे फिर फंदे को अपनी ओर करेंगे फिर चार फंदा पर एक फंदा बढ़ाएंगे तो तीन चार फिर से एक फंदा चार के बाद एक फंदा यहां बढ़ा फंदे को अपनी ओर करेंगे फिर से एक दो तीन चार फिर से अब एक से दो बनाएंगे एक फंदा यहां भी बढ़े गया फंदे को अपनी ओर करेंगे चार फंदा बुनेंगे एक दो तीन चार फिर एक बढ़ाएंगे फिर से फंदे को अपनी ओर करके एक चार फंदा बुनेंगे दो तीन चार फिर से एक फंदा यहां पर बढ़ेगा चार के बाद हमें एक बढ़ा रहें इस चीज को ध्यान में रखें एक, दो, तीन, चार फिर से यहाँ पर एक भंदा बढ़ जाएगा फिर यह चार बचाव हमारे पस भंदा यह चार हम प्लेन गुंढ लेंगे, उल्टा एक, दो, तीन, चार तो देखिए चार के बाद एक एक भंदा को हम यहाँ पर बढ़ाते चले गया है अब इससे अगर आप चाहती है तो एक लाइन आप यूहीं बिन सकती है और नहीं तो आप यहाँ पर बाह निकाल सकती है तो चलिए हम यहाँ पर बाह निकालेंगे देखिए बाह किस तरह निकालेंगे पहला फंदा उतार लेंगे और अगर आप चाहें तो डिजाइन यहां जारी रक सकती है या तो आप इसे प्लेन बुन सकती है तो हम यहाँ पे हम प्लेन बुन रहे हैं एक दो तीन चार पांच छे शे शाट आठ ये आठ फंदा हम आगे पलना में रखेंगे अब फिर से हमें यहाँ पर बाह निकालेंगे एक, दो, दो फंदा बुनने के बाद पीछे का फंदा आगे की ओर ले जाके गिराएंगे बंद करेंगे यानिकी यह इस तरीके से एक, हमें दस फंदा बाह में बंद करना है दो, ज्यादा टाइट हमने ही बंद करेंगे, हलकी हाथों से बंद करेंगे तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, और ये रहा दस दस फंदा ये हम बाह में निकाले, अब बाकी फंदों को यहाँ बुनेगे हम दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, एक ग्यारा, बारा, तेरा, चादा, पंदरा, शुल, अब एक बाह हम फंदे को गिन लेते हैं तीन, छे, आठ, ये आगे परला का हो गया, तीन, छे, नौ, एक दस, ठीक है अब यहाँ से हम सुल्ला फंदा पीछे परला में रखेंगे अब यहाँ से हम दूसरा बाह निकालेंगे दस पंदा बंद करेंगे एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नौ, और ये रहा लास्ट का, दस तो यहाँ पर देखिए दूसरा भी बाह निकल गया अब इन फंदों को हम सीधा बुन लेंगे दो, तीन, एक फंदा पहले से था, तो तीन हुआ चार, पाच, छे, साथ, और एक, आठ अब देखिए इस तरह से यहाँ पर देखिए बाह निकल गया है, दोनों बाह निकल गया है काना जी का, अब उल्टा तरब से देखिए हमें किस तरह बुनना है और किस तरह से फिर से डिजाइन को हमें यहाँ पर सेट करना है तो ये हो गया दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ अब जो आठमा हम भूनेंगे अगर आप चाहती है तो अलग भून सकती है और नहीं तो आप इसे दो फंदों को एक कर सकती है इस तरीके से इस तरीके से करेंगे तो बाह यहां पर अलग तरह का जूटा हुआ आएगा फिर से हम यानि इस लाइन पर हमारा दो फंदा यहां पर कम हो जाएगा क्योंकि दोनों के पास में हमें इस तरह से बनाना है दो का एक करना है अब देखिए जैसे यहां पर है तो यहां भी हम एक यह और एक यह दोनों को मिला कर दूम लेंगे अब पलट लेंगे देखिए यह आपका इस तरह से चूली आ रहा है देखिए यहां पर कुछ इस तरह का दगएगा देखिने में अब हम फिर से चलिए बनाना शुरू करते हैं इसी डीजाइन को डालेंगे पहला फंदना उतार लेंगे और जिस तरीके से हम डीजाइन यहां पर डाले हुए थे उसी तरीके से डालेंगे दो फंदो को बुनेंगे इसे नीचे की और से टाइट करेंगे ज्यादा हम टाइट नहीं करेंगे बिल्कुल हलका फिर से देखिए यहां पर एक दो दो फंदा बुन लिए अब देखिए यहां पर हम फिर से देखिए किस तरह हम हैं हमें किस तरह से हलका यहां पर टाइट कर फिर से एक दो एक दो एक दो बस इसी डिजाइन को हमें यहां पर डालना है चार लाइन हमें और भून कर यहां कम्प्लीट करना है तो यह डिजाइन भी हमारा कमर के पास आ जाएगा दो लाइन में यानि जिस तरह से चोली में आया एक और एक दो उसी तरह कमर के पास भी आ जाएगा दो अब यह हमें सीधा बुनना है लाष्ट का फंदा सीधा बुन लेंगे इस तरह से अब उल्टा तरब से पूरा उल्टा बुन लेंगे तो चलिए उल्टा तरब से पूरा उल्टा बुनेंगे और इसे हम एक लाइन में और इस टीजान को यानि तीन लाइन और बुनेगे उल्टा पूरा फिर सीधा फिर उल्टा इतना बुन कर हम complete कर लेते हैं इस तरह से देखिए हम सलाई से यह से नहीं उतारे हुए हैं आपका यह चोली इस तरह से बनकर तयार हो जाएगा यहाँ पर आगे तरफ से भी देखने में कुछ इस तरह का लगेगा तो इस तरह से हम यह चोली बनाएंगे अब चलिए अगले भाग में इसमें आपको इसका पुरा घेरा बनाने के लिए बतलाएंगे चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में